महाभारतुम् भीम विजयह, पांडवानाम एकवर्षस्य वनवासस्य अनंतरं, अजुनह, इंद्रलोकं गतवान, सह ततह, पंच वर्षानाम अनंतरं, पृत्या गतवान, तस्य आदमनान अनंतरं, चत्वारी वर्षानी, पांडवाह, गंधमादन पर्वतत् प्रदेशे अनुदर्यं द्रिष्ट्वा, संतोषं अनुभूतवंतह, वनवासस्य दशवर्षानी समाप्तानी, एकादशं वर्षं आरब्धं, द्वादश वर्षानी यावत वनवासं कृत्वा, वर्षं यावत अज्यातवासह करणीयह आसीत खलूतैहि, अज्यातवासान नंतरं, प्रतीकारह साधनीयह आसीत अपि, प्रतीकारा थंपानवाह अवकाशं प्रतीक्षमानाह आसन, तस्मिन्जमय कदाचद भीमह धर्मराजं निंदितवान, तच्छुत्वा अर्जुनह नकुलह सहदेवह च्छ मौनं स्थितवंतह, भीमस्य व्यवहारं न खंडितवंतह त इतम विशयम ज्यात्वा धर्मराजह, दीर्गकालं यावत वयं एतस्मिन्सुखमये प्रदेशे वासं कुर्वंतह, यत तस्य परिनामह येशह, अतह अचिरात एव, एतम देवप्रांतं विहाय प्रतिकंतव्यं इतिनिष्चितवान, भीमह यदा घडोत्कजं स्मृतवा अनुचरैही सह आगत्या, पांडवान, विर्षपर्वणह आश्रमं नीतवान, ततह ते बदरिकारण्यं आगत्या, तत्रैव मासं यावत स्थित्वा, किरात देशस्थं सुभाहु पुरं प्रप्तवंतह, इंद्रसेनह, विशोकह, इत्यादयह, पांडव बृत्याह, घटोत्कजं तस्या अनुचरांच प्रतिप्रेश्य, पांडवाह, भृत्याही सह, अदाभ्याम एव, हिमालयस्थं, विशाकस्थूपं प्रप्तवंतह, तस्मिन प्रदेशे, मृगयार्थं, योग्याह, मृगाह, आसन, मृगयया, पांडवाह, अथ्यधिकत्रुप्ति अनुभवंतीस्म, अतह, ते मृगयाम कुर्वंतह, वर्षम्यावत संतोशेन, तक्रैवस्थितवंतह, यकदाभ्यमह, आयुधानी भृहित्व, मृगयार्थं, गतवान, सह, बहून, मृगान, मारयन, कंचित, महासर्पं दृष्टवा, तस्यवर्नह, हरितह, मुखं, गोरदंष्ट्राह आसन, तस्यनेत्रे अग्रिगोलके इव प्रकाषतेस्म, तस्यमुखात निर्गतया, विशज्वालया, वृक्षाह, दग्धाह, भवंतीस्म, ताद्रुषं महासर्पं धीमह, कदापीन, दृष्टवान, आसीत, सह, गर्वेन, तं सर्पं मारयतुं, उ भ्रांतह भीमह, तस्मात विमोचनं प्राप्तं प्रयत्नं कृतवान, परन्तु, तत असाध्यम जातं, यतस्मात भीमस्या आश्चेवियम जातं, नितावता धर्मराजह, भीमस्या अनुपस्थितिं ज्ञातवान, सह द्रौपध्याह, रक्षनार्थं, अर्जुनं, भीमस्या गमनदिशी अनुस्थृत्या धौम्यमहर्शिनासह गतवान, मार्गे सर्वत्र भीमेनाहताह मृगाह, राशीरूपेनापतिताह आसन, अतह मार्गस्या अन्वेशने धर्मराजस्या कींचिदपी कर्ष्टम नजातं, तथाएव अग्रे गतवान धर्मराजह, सर पेन ग्रहीतं असहायकं भीमम दृष्टवान, भीमस्या एतादृशी परिस्थितिही की मर्थम आगताह इती नजातवान धर्मराजह, सह सर्पमुद्धिश्या उक्तवान, सर्पराजह भवतह आहारह आवश्य कहचे, अन्यत्कीमपी प्रार्थयतू, अहम्ददान, इतं क्यजतू उक्रुपया इती, तदासर्पह भोहो बहुकालान नंतरम भगवतह दयया भवतह अनुजह मया प्राप्तह, सह ममा आहारह अस्ति, अतह तम अहम न थ्यजामी, हस्तगतं आहारं कोवा परिक्यजेत, भवान अपी यदियत्रैवतिष्थति, तरहीश्वह भव नंतरम अभी खादेयं इती, धर्मराजयम उक्तवान, तस्य उततरम शुत्वा धर्मराजह, भवान कह, इती, पृष्टवान, अहम भवतह पूर्वजह, ममनाम नहुशह, यावत जीवितवान, तावत पुन्यकारियम कृत्वा, अहम भवकालस्यतपसा, इंट्रपधवीम प्राप्तवान आसं। प्रिष्टवान आसं। प्रिष्टवान आसं। प्रिष्टवान आसं। प्रिष्टवान आसं। सुखदुखातीतं परब्रम्हत्वं अस्ती इती भवता उक्तम। तत विहाय अस्मिन प्रपंचे अन्यक्किम अपी भवितुम्न अरहतीवा इती। सत्यादि सत्गुणाह शूद्रे संतीचे सह शूद्रह इतीन उच्चते। ताद्रश गुणाह जाती ब्राम्हणे न संतीचे सह अपी ब्राम्हणाह इतीन उच्चते। तथान वक्तव्यम अपी। आचरणम एव सर्वोत कृष्टह गुणह अस्ती। की तोष्णयोहो मध्ये अन्या कापी स्थितिही यतान भवती। तथा सुखं दुखंच विनालोके अन्यत किमपी नास्ती एव ताद्रुष द्वन्द्वातीतं श्रेष्ठं परब्रम्हत्वं एकं एव इती ममभाती। इती उत्तरं दत्तमान धर्मराजह। भवता उक्तम यर आचरणम एव अत्युत्तमं इती। तरही आचरणमात्रेन कोपी ब्राम्हन भवतीचे वर्नाश्रम अव्यवस्था व्यर्था एवस्यात खलू इतु प्रिष्टवान सर्पह। तदा धर्मराजह जननम् मरणम् अपत्य प्राप्तिही वाग्व्यवहारह इत्यादयह सर्वेशां समानाह एव परंतु पूर्वं अनवधानात्यातस्य जातिसांकर्यस्य कारणतह एताद्रशाह वर्नाश्रम अव्यवस्थादयह कृताह। तावत एवना यह वेदान जानाती तस्य आचरणं एव प्रमुखं यह कोपी ब्राम्हनवंशं संजातह भवती चेदपी वेदसंसकार प्राप्तिपरियंतं सह शूद्रह एव भवती अनंतरं क्रमशह सत्यादि गुणान यदा प्राप्नोती तदा ब्राम्हनह इती उच् ताद्रशगुनान प्राप्तवान शूद्रह सच्छूद्रह इती उच्यते इती पूर्वम एव स्वायं भुवमनुना उक्तम अस्ति इती उक्तवान तत्षुद्वा सर्पः भवता उत्तरेङन स्टुषटः अव भवता अनुजम्जिया जामी इती उक्तवा स्वशापरूपात मुक्तिम प्राप्या नहुशरूपं प्राप्तवान तावतास्वर्गतः विमानं आगतं, तत आरुह्य सहवर्गं गतवां', अरंतरं धर्मराजः घीमेन्ध ध dwण्येन च सहवर्णशालां आगतवां, सर्वमृत्यां तत्रत्यां उक्तवांच, भीमेना एवं साहसकार्यं ना करनीयं आती, इतिचिंतयंतह तत्रत्याह धर्मराजस्य ज्ञानित्वं स्मरंतह संतोषं अनुभूतवंतह पांडवाह वर्षाकाल समाप्तिपरियंतं द्वैतवनेस्थितवंतह अनंतरम ब्राम्हनै ही स्व परिवारै ही सह काम्यकवनं गतवंतह तत्रत्याह सर्वे मुनयह उत्तमरीत्या पांडवानाम उपचारं कृतवंतह तावताएव पांडवानाम द्रष्टुं कृष्णह सत्यभामा सह तेशाम समीपं आधितवां एकैकस्या अपी योगक्षेमं विचारितवां च अनंतरम सह धर्मराजम उद्धिष्य धर्ماराज भ वान एता वती इनान आ अरण्ये अस्ती चेदपी राजा धर्मम एमक मालयन अस्ति धर्मराज स्ह अति अनवर्थं नाम भवतअ या भवतां वन्वा शकालस अज्यात वा सकल च शमाप से तावता भवत शक्त्रवह केतव्याह येतदथं सर्वदा अस्माकं सहकारह भवतह अस्ति एव भवान पुनह निष्चयेन राज्य पालनं करिश्यति इति उप्व द्रौपदीम उद्धिश्य पांचाली दुर्योधनादी नाम कालह समाप्तह भवत्याह पुत्रां सुभद्रा सम्यक पश प्रद्युम्नह तान धनुर्विद्याम पाठयन अस्ति भवती पुत्रानाम पालनविशये कदापी चिंताम्मा करोतु इति उप्तवान धर्मराजह कृष्णम नमस्कृत्य भवान एव अस्माकं रक्षकह वनवासह समाक्त प्रायह भवतह अनुग्रहेन अज्ञातवास अपी निर्विध्रम प्रचलेत एव तदननंतरम अस्माभिह किमकरणीयम इति भवता एव सूचनीयम इति प्रार्धितवान यदाक्रिष्णह पांडवैही सह संभाशमानह आसीत तदा एव तत्र मातकंडेयमुनिही आगतवान यद्यपी तस्यव्वयह अधिकं जातम आ मार्कंडेयमुनिही तत्रस्थितान सर्वान अनेकाह कताह उक्तवा अनुसरणियान धर्ममार्गांच उपदिष्टवान यदा आश्रमाद बहिही एतेशाम संभाशनम प्रचलत आसीत तदा आश्रमस्य अंतह सत्यभामाद द्रौपदीन उद्धिष्य भवत्याह पतयह दिप्पालकानाम अपेक्षया अपी श्रेष्ठाह ताद्रशान पंचपतीन अपी भवती सर्वदा कथम प्रीत्या पश्षती तान वशीकर्थुम भवतीम किवपी ब्रतम कुर्वतीवा मंत्रतंत्रेन वा तान वशीकृतवतीवा ताद्रुषम रहस्यं भवतीम माम भामे भवत्या उच्चमानं वशी करणमार्गं दुष्टस्त्रियह अनुसरंति कृष्णस्या पत्नी भवती एताद्धृषं अनुचितं प्रश्णं न पुच्छेत एव आत्मनह विशये एव भवती किमर्थं संशयं करोति मत्पत्या ममविशये मंत्रतंत्र प्रयोगह क इती यदी पत्या ज्ञायेत तरही सहपत्नीम विशसर्पम इव पश्येक खलू अहम ममपतीम अपेक्षाह न वदामी अपेक्षाह कदाचित न पूर्यंते चेलपी कोपम न करोमी ममपतयह माम इच्चंती इतिकारणतह तेशाम सेवाम कदापी सेवकारां द्वारा न कारय तैही विष्डम एव पाकं अहम एवकृत्व मम अहस्ते न एव परिवेषयामी तेशाम वचनस्य विरोधां कदापी न करोमी अहम कारणंविना न हसामी च्च्च मम सपत्नीभ्यह न असुयामी यदा धर्मराजह इंधर प्रस्थे शासनम करोधीस्व तद प्रतिदिनम स ब्राम्हानाह मुनैयाह चा अगच्छन्थिस्मा टेशाम अधितिनाम सक्कार अध्यवस्थाम आहम एव पश्यामीस्मा यद्यपी पान्डवानाम अंयाह पत्यवां अध्धिकाह अध्याह दास्यः अंयेसेवकाह चा आसंता सित्फा अधितिनाम स मिव invers श्र्वेशाम अपि अहम एव पश्रामिस्म एवं कुटुम्बस्य सर्वं भारं अहम एव उधवती अतह एव मम विशये मम पतीनाम तावान विश्वासह अनुरागह च तेशाम वशीकरनार्थं मंत्रतंत्रयोहो प्रयोगस्य प्रसत्तिही एवनास्ति इति उक्तवती निरौपध्याह वचनानी शृत्वा सत्यभामा भावधीम एताद्रिशं प्रष्णं प्रिष्टवत्याह ममपश्चात्तापः भावधी एदत्सर्वं अहम कुटूहलार्थं प्रिष्टवती भावधीमै कुपितामा भावतू इति उक्तवती अनंतरम मार्कंडेयमुनिही कृष्णह सत्यभामाच्य पाणवानाम अनुज्याम प्राप्य स्वस्थानम प्रतिप्रस्थितवंतह ततह पाणवाह अपी काम्यकवनम् विहाय पुनह द्वैतवनम् आगतवंतह तत्र कस्मिन्स्चित सुंदरप्रदेशे सरोवरस्य पार्ष्वे परनशालाम निर्माय तत्रैव वासं कृतवंतह च्च यदा पाणवाह द्वैतवने आसन तदा कस्चित ब्राम्भनह हस्तिनापुरं गतवान तत्र धृतराष्टरुम् द्रिष्ट्वा भोहो राजन अहं द्वैतवनात आगतवान तत्र पाणवाह सर्वानी कष्टानी अनुभवंतह वासं कृवंतह संती त्रिलोकीम एव जेतुम्षक्ताह पंचपतयह संतीचे दपी द्रवपदी अन्यता इव कष्टेन जीवनम कुर्वती यस्ति इति उक्तवां तस्यवचनम् शुत्वा धृतराष्ट्रह दुखितह यतह पांडवानाम कष्टानी ममा अपेक्षा कारणतह इव आगतानी इति भावयतिस्म सह सह तंब्राम्हनम उद्धिश्य ममपुत्राणाम अपेक्षया धर्मराजह उत्तमह सह कदापी कुपितह न भवती अर्जुनह धर्मराजस्य विधेयह भीमह तथाना सह पराक्रमी अर्वदा कुपितह एव भवती परंतु धर्मराजस्य वचनानुगुणं एव सह व्यवहरती इतस्याह परिस्थिदेहे कारणंतु ममपुत्रह दुर्योधनह एव तस्य दुष्टवुधिकारणतह एव पांडवाह कष्टम अनुभवंतह संती यदि पांडवेप्यह दुर्योधनेन अर्धराज्यम दियते तरही देशाम कष्टम एव नास्ते परंतु सह न ददाती तस्या स्वभावह एव तथा न जाने अग्रेकी द्रशह विनाशह भवेत इति इति वदन दीर्गम निश्वासितवान अनुवर्तते